Hello and welcome to the Polity Weekly Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम लास्ट वीक के यानी कि आठ से चौदह अप्रैल के बीच में पॉलिटी से संबंधित जो भी current affairs रहे उसको हम डिस्कस करेंगे। देखिए, इस वीक पॉलिटी के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो बहुत ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट करंट की घटनाएं नहीं हैं, कुछ ही न्यूज़ हैं जिनका स्टैटिक पार्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एज सच उतना आपके एग्जाम से रिलेटेड उसका डायनेमिक पार्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। बहुत ज़्यादा कोई अपॉइंटमेंट नहीं हुए, बहुत कोई इलेक्शन से रिलेटेड या कोई ऐसे संशोधन नहीं हुए जो आपको कवर करना है। कुछ मिसलिनियस current affairs है जो मैं फिर से दोहराती हूँ कि डायनेमिक पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उससे रिलेटेड जो स्टैटिक पार्ट है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, उससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो इंपॉर्टेंट है। तो कुछ ही न्यूज़ है जो आपको कवर करना है आज। तो देखते हैं सबसे पहले let's have a news at a glance कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहले संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा रूस को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से निलंबित किया, यानी United Nation Human Right Commission से रूस को निलंबित कर दिया गया है। ये पहली न्यूज हम कवर करेंगे। दूसरा, तेरह अप्रैल दो हज़ार बाईस को जलियांवाला बाग हत्याकांड के एक सौ तीन वर्ष पूरे। ठीक है, तो जलियांवाला बाग हत्याकांड आप जानते ही हैं तेरह अप्रैल सन उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, उसके एक सौ तीन वर्ष पूरे हुए। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जलियांवाला बाग में जो शहीद थे उनको श्रद्धांजलि दी और इस वजह से ये हत्याकांड इतिहास का ये पन्ना दोबारा अभी चर्चा में रहा। ठीक, अगली न्यूज है inter ministerial coordination group I M C G की पहली बैठक। So the maiden meeting of I M C G was held recently at Delhi, जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि I M C जी क्या है और इसकी मीटिंग का उद्देश्य क्या है। Next, U I D A I की कार्यप्रणाली पर कैग की लेखा परीक्षा रिपोर्ट आई है, मतलब Comptroller and Auditor General of India यानी भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ने ये जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन वाली जो अथॉरिटी है उसके ऊपर एक रिपोर्ट जारी की है और उसमें उसने क्या कहा है वो हम देखेंगे। और लास्ट न्यूज़ जो आज हम कवर करने वाले हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम। सन दो हज़ार अठारह की इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम जो है उसको चुनौती देने वाली एक लंबित याचिका पर सुप्रीम कोर्ट जो है वो सुनवाई करने वाला है। इस वजह से इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम दो हज़ार अठारह चर्चा में रही इस हफ्ते। ठीक है, तो ये कुछ न्यूज़ है। मैं मानती हूँ ये यू पी एस सी के लिहाज से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, पी एस सी के लिहाज से इतने डेप्थ में करंट नहीं आता है, लेकिन इससे रिलेटेड जो स्टैटिक का पार्ट होता है वो आ सकता है बदले हुए पैटर्न के हिसाब से। ठीक है, तो चलिए एक एक करके हम इन न्यूज़ को कवर करते हैं। सबसे पहले जो फर्स्ट न्यूज़ है उस पर नजर डालते हैं।
संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा रूस का संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से निलंबन किया गया, रूस को निलंबित किया गया। तो भाई ये रूस यूक्रेन की जो लड़ाई है उसके कई एस्पेक्ट दुनिया के सामने आ रहे हैं, उसके रिपरकशंस दुनिया के सामने आ रहे हैं, कुछ रिपरकशंस जो ज़्यादातर रूस पर ही भारी पड़ रहे हैं। तो उनमें से एक जो नेगेटिव इम्पैक्ट रूस पर पड़ा वो ये कि यूनाइटेड नेशन का जो ह्यूमन राइट कमीशन है, जो एक यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की अधीनस्थ एक इकाई है यू एन की, उससे रूस को निलंबित कर दिया गया है। यस, तो ये आपको ध्यान में रखना है। पहली बात तो ये ध्यान में रहे कि United Nation Human Right Commission के सदस्य के रूप में रूस ऐसा कोई स्थायी मेंबर है ऐसा नहीं है। United Nation Human Right Commission में जो भी मेंबर्स होते हैं वो कुछ कुछ टाइम पीरियड के लिए आते हैं। तो रूस भी ऐसे ही एक टाइम पीरियड के लिए अभी मेंबर था, उसे वहां से निलंबित किया गया। तो पहले हम स्लाइड में देख लेते हैं कि क्या इसकी स्टैटिक बातें हैं, फिर इस पर डिस्कशन करेंगे। तो भाई न्यूज़ ये है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा, जिसके हम जानते हैं कि एक सौ तिरानवे मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, आप पेपर सेवन मेंस में भी अगर आप पढ़ते होंगे तो यूनाइटेड नेशन की विंग्स में आप पढ़ते होंगे कि जनरल असेंबली जो सबसे बड़ा विंग है और यू एन में रजिस्टर्ड जितने भी देश हैं सब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सदस्य ऑटोमेटिकली बन जाते हैं। तो ये संयुक्त राष्ट्र आम सभा या जनरल असेंबली में पूरे के पूरे एक सौ तिरानवे मेंबर्स होते हैं। ठीक, इन एक सौ तिरानवे मेंबर्स में से तिरानवे मेंबर्स ने रूस के निलंबन के पक्ष में वोट डाला और चौबीस ने विपक्ष में। अंठावन ऐसे देश थे जिन्होंने वोट डालने से परहेज किया, यानी वोट नहीं डाला, और इन अट्ठावन देशों में इंडिया भी शामिल था। भारत ने मतदान से परहेज किया। ये अंठावन देशों में भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान जैसे एशियाई और कुछ अफ्रीकी देश शामिल थे। बाकी ज़्यादातर अमरीकी और यूरोपियाई जो देश थे उन्होंने ज़्यादातर इसके पक्ष में डाला और रूस के जो सहयोगी देश थे उन्होंने विपक्ष में। फिलहाल अगर आप देखें तो इस हिसाब से आंकड़ों में मेजॉरिटी जो है वो इस प्रस्ताव के पक्ष में हुआ और इस वजह से रूस को निलंबित कर दिया गया United Nation Human Right Commission से। ठीक, और जैसे कि थोड़ी देर पहले मैंने आपको कहा था कि इसमें वैसे भी कोई परमानेंट मेंबरशिप होती है ऐसी बात नहीं है, उसी बारे में यहाँ पे अगला पॉइंट आप पढ़ सकते हैं। रूस की United Nation Human Right Commission में जो सदस्यता है ना वो दो हज़ार तेईस में समाप्त होने ही वाली थी। ठीक है, मतलब दो हज़ार तेईस में ये सदस्यता समाप्त होने ही वाली थी, लेकिन इस उसके ऊपर आरोप लगा दिया गया कि रूसी सैनिकों ने यूक्रेन की राजधानी कीव के पास शहरों से पीछे हटने के दौरान नागरिकों की हत्या की। तो ये एलिगेशंस आपने हाल फिलहाल न्यूज में देखे ही होंगे कि कीव के आसपास आम नागरिकों को भी रूस की सेना ने काफी नुकसान पहुंचाया और मानवाधिकार का इसे सीधा सीधा उल्लंघन माना जाता है। यही आरोप लगाकर इनकी नॉर्मल टर्म की समाप्ति से पहले ही रूस को निलंबित कर दिया गया। ठीक है, और जैसे कि मैंने आपको बताया, भारत ने मतदान से परहेज किया था। तो ये है न्यूज। अब इसके स्टैटिक पार्ट में जो शब्द बार बार आ रहा है, United Nation Human Right Commission, वैसे तो आप पेपर सेवन में से पढ़ते ही हैं, वैसे तो एक नॉर्मल जी के का, का टॉपिक है ही, फिर भी उसकी बेसिक चीजें जो इस न्यूज से रिलेटेड आपको जाननी चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। मैंने इतना तो आपको बता दिया कि ये एक यू एन की एजेंसी है, यू एन का ऑर्गन है, और ये सीधा सीधा जनरल असेंबली आम सभा के अधीनस्थ एक इकाई है। It is a subordinate unit under United Nation General Assembly. ठीक है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अधीनस्थ ये एक इकाई है। इसका जो गठन हुआ था सन दो हज़ार छह, फरवरी सन दो हज़ार छह में हुआ। इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड है। वर्तमान इसके जो अध्यक्ष हैं वो फेडरिको वलागाइस हैं। और अभी थोड़ी देर पहले जो मैंने बताया वो ये बताया कि इसमें जो मेंबर्स हैं वो हमेशा के लिए नहीं रहते, वो तीन तीन वर्षों के लिए रहते हैं, ये आपको ध्यान में रहना है। तो एट अ टाइम इसमें ना सैंतालीस मेंबर्स होते हैं, सैंतालीस मेंबर्स, और तीन तीन सालों के लिए रहते हैं। तो जाहिर सी बात है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के जो एक सौ तिरानवे मेंबर्स हैं उनमें से ही सैंतालीस मेंबर्स तीन साल के लिए, फिर सैंतालीस मेंबर्स तीन साल के लिए, फिर सैंतालीस मेंबर्स तीन साल के लिए, ऐसे करके इसमें बदलते जाते बदलते जाते हैं मेंबर्स। ठीक है, तो याद रखें सैंतालीस मेंबर्स और ये मेंबर्स तीन साल के लिए होते हैं, फिर ये मेंबर्स चेंज हो जाते हैं। तो आपको इसका स्थापना वर्ष याद रखना है, सदस्यों की संख्या, इनका टर्म, इनका हेडक्वार्टर, वर्तमान इनके अध्यक्ष United Nation Human Right Commission के कौन है, ये याद रखना है। तो फिलहाल ये जो तीन साल का टर्म है, इन सैंतालीस सदस्यों में रूस भी शामिल था। दो हज़ार तेईस में इसका टर्म खत्म होने वाला था, जिससे पहले इसे यूक्रेन पर मानवाधिकार के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए निलंबित कर दिया गया। ठीक है, तो ये स्टैटिक का पार्ट इंपॉर्टेंट है यू एन एच आर सी। और जैसे कि आपको नाम से समझ में आ ही रहा होगा कि United Nation Human Right Commission वैश्विक रूप से मानव अधिकार के उल्लंघन पर नजर रखता है, मानव अधिकारों को प्रोटेक्ट करने के लिए एक पूरी ये टीम बनाई गई है ताकि वर्ल्ड लेवल पर एक सौ तिरानवे नेशंस के अंदर मानव अधिकारों का उल्लंघन ना हो। तो उसी चीज को यहाँ पे शब्दों में लिखा गया है कि इसका कार्य सार्वभौमिकरण, निष्पक्षता, वस्तुनिष्ठता एवं सृजनात्मक अंतर्राष्ट्रीय संवाद के सिद्धांतों के अंतर्गत निर्देशित होगा। इसे समय पर सभी अभिकरण एवं निकायों को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होगी ताकि मानवाधिकार उल्लंघन की व्यवस्थापक ढंग से रोका जा सके। ठीक है, मतलब ये मॉनिटरिंग करता है, सर्वे करता है, रिपोर्ट प्रस्तुत करता है, रिपोर्ट मांगता है और उसके बाद ये पूरी तरह से विजिलेंस रखा रखता है कि ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन तो वैश्विक रूप से नहीं हो रहा। तो याद रखिए कि it is an it is a unit under General Assembly, जिसमें ये सारी बेसिक बातें आपको याद रखनी है और वर्ल्ड लेवल पर ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन के लिए ये काम करता है। अब ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन के दायरे में आप जो भी काम देख लें, इंक्वायर करने से लेकर केसों की सुनवाई करने से लेकर विजिलेंस रखने से लेकर सर्वे करने से लेकर रिपोर्ट बनाने से लेकर हर चीज ये करता है।
क्लियर है? So that is it with the first news of today's session कि रूस को निलंबित कर दिया गया और इससे रिलेटेड आपको यू एन एच आर सी पता होना चाहिए। फाइन। और भारत ने वोटिंग से परहेज किया, ये भी ठीक है। चलिए मूव ऑन करते हैं हम सेकंड न्यूज पे, जो कि पॉलिटी से नहीं हिस्ट्री से रिलेटेड है। तो भाई तेरह अप्रैल सन दो हज़ार बाईस को जलियांवाला बाग के कुख्यात उस हत्याकांड के एक सौ तीन वर्ष पूरे हुए और इसी उपलक्ष्य में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जलियांवाला बाग में जितने शहीद थे उन सबको श्रद्धांजलि दी। इस दिवस में जो कुछ भी भारतीयों के अगेंस्ट घटा था उस घटना को याद किया गया, वीरों को, शहीदों को श्रद्धांजलि दी दी गई और इस वजह से ये थोड़ा सा हाईलाइटेड है। तो भाई हमेशा मैं आपको बताती हूँ, हिस्ट्री की और भी न्यूज़ मैंने पहले के सेशंस में कवर की और मैंने कहा कि इतिहास के वो पन्ने जो किसी करंट की घटना की वजह से चर्चा में रहते हैं, कई बार वो सीधा के सीधे उठकर आपके एग्जाम में आ जाते हैं। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड तो वैसे भी एक इम्पॉर्टेंट हिस्टोरिक इवेंट है, लेकिन अगर वो किसी वजह से नेशनल न्यूज़ में रही, उसे याद किया गया, उसके कमेमोरेट किया गया, तो फिर उसके आने के चांसेस अगले कुछ दिनों तक के एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो उसके बाद जो स्लाइड में सारी बातें लिखी गई हैं वो जलियांवाला बाग हत्याकांड से रिलेटेड ही लिखी गई हैं, लेकिन जो सेकंड पॉइंट है उसे आप ध्यान से पढ़ें। कुछ दिन पहले मैंने ये न्यूज़ में भी कवर किया था, गुजरात में एक अंग्रेजों के टाइम हत्याकांड हुआ था, पाल दाधवाव नरसंहार, याद है हमने दो तीन हफ्ते पहले इसे कवर किया था गुजरात में, उसके सौ वर्ष पूरे हुए थे तो उसे भी याद किया गया था और उसे जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी ज्यादा कुख्यात बताया गया था। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर उसका जिक्र दोबारा किया जाता है कि ऐसा ही हत्याकांड जलियांवाला बाग हत्याकांड जैसे और उभर कर आता है इतिहास के पन्नों में, तो इसको भी आप ध्यान में रखें। बाकी बातें जलियांवाला बाग के बारे में लिखी गई हैं। हम सब जानते हैं कि तेरह अप्रैल सन उन्नीस सौ उन्नीस को जो रावलेट एक्ट आया था उसके खिलाफ में जो रैलियां हो रही थी देश भर में, उसमें से एक ऐसी रैली थी जो लाहौर में निकली थी। लाहौर में उसके दो जो रैली के नेता थे, सैफुद्दीन किचलू और सतपाल, उनको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। उनकी गिरफ्तारी के विरोध में फिर तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग में एक शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन रखा गया, जिस पर जैसे कि आप यहाँ पे नाम देख सकते हैं, जनरल रेगिनाल्ड डायर ने एक कह सकते हैं मैसेकर वहां पर किया, एक हत्याकांड वहां पर किया, बख्तरबंद गाड़ियों के साथ वहां पर एंटर किया, एंट्री गेट को बंद कर दिया गया और ओपन फायर कर दिया गया, जिसमें हजारों लोग मारे गए। ठीक है, भारतीय सर्वे के हिसाब से बात करें तो बारह सौ तेरह सौ लोग करीब करीब उसमें मारे गए थे, जिसे जलियांवाला बाग हत्याकांड के रूप में आज तक इतिहास में याद किया जाता है। यह हत्याकांड की वजह से भारतीय उस वक्त की जो राजनीतिक स्थिति है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई थी। रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपने नाइटहुड और सर की उपाधि त्याग दी थी और कहीं ना कहीं यह असहयोग आंदोलन का इनडायरेक्ट वे में ही सही जलियांवाला बाग हत्याकांड असहयोग आंदोलन का कारण बना था। ठीक, क्योंकि देश भर में असंतोष था इस घटना का। ठीक, और आप जानते हैं कि फिर बाद में उस सन उन्नीस सौ चालीस में सरदार उधम सिंह ने जनरल डायर की लंदन में जाकर के हत्या कर दी। तो बस ये बात इसलिए मैंने आपको बताई क्योंकि जलियांवाला बाग के एक सौ तीन साल पूरे हुए और इस हफ्ते इसके शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई, तो इतिहास का पन्ना फिर से चर्चा में रहा और एक क्वेश्चन के माध्यम से किसी भी फॉर्म में आपको पूछा जा सकता है। और ये भी आपको ज्ञात होना चाहिए कि इस साल चार फरवरी सन दो हज़ार बाईस को चार फरवरी दो हज़ार बाईस को चौरी चौरा कांड के सौ वर्ष पूरे हुए थे। अगर हम एग्जैक्टली सौ वर्ष की बात करें तो चौरी चौरा जो कांड हुआ था उसका सौ वर्ष पूरा हुआ चार फरवरी दो हज़ार बाईस को। ठीक है, तो कभी आपसे ऐसा पूछा जाए तो आपको वो उन्नीस सौ वाले जो डेट्स हैं वो याद रहने चाहिए, तो आपको सीधा पता चल जाएगा कि सौ वर्ष पूरे हुए कि एक सौ तीन वर्ष पूरे हुए। ठीक है, तो चार फरवरी दो हज़ार बाईस को चौरी चौरा कांड वाले चीज को भी ध्यान में रखा गया, जिसकी वजह से असहयोग आंदोलन जो है वो समाप्त किया गया था। फाइन, तो हिस्ट्री का ये करंट से रिलेटेड एक न्यूज है जो आपको ध्यान में रखने। एक सौ तीन वर्ष पूरे हुए, एक सौ तीन। फाइन, चलिए मूव ऑन करते हैं अगली न्यूज पर। अगली न्यूज है inter ministerial coordination group I M C G की पहली बैठक हुई। तो एक ग्रुप बनाया गया है, भारत के सभी मंत्रियों के जो डिपार्टमेंट्स है उनका एक ग्रुप बनाया गया। आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, इंटर मिनिस्टीरियल कोऑर्डिनेशन। तो भारत में केंद्रीय मंत्रालय जितने भी हैं उन केंद्रीय मंत्रालयों के अंतर्गत जितने भी विभाग या डिपार्टमेंट्स आते हैं उनका एक ग्रुप बनाया गया है और उनकी एक पहली मीटिंग आयोजित की गई। और ये पूरी जो मीटिंग थी ये सचिवीय स्तर पर थी, यानी कि सारे सचिव, सभी डिपार्टमेंट्स के जो सेक्रेटरीज थे उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया और इसे भारत के जो विदेश सचिव थे हर्ष श्रृंगला, उन्होंने लीड किया। याद रखिएगा, हर्ष श्रृंगला, हर्ष श्रृंगला, ठीक है, ये इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी हैं, इन्होंने इसे लीड किया, इन्होंने इसकी अध्यक्षता की। और इसमें पार्टिसिपेट करने वाले लोग कौन थे? ये पूरे जितने सेंट्रल मिनिस्ट्री उसके जितने भी सेक्रेटरीज हैं उन लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। ये जो मीटिंग है ये न्यू दिल्ली में आयोजित की गई, नई दिल्ली में। और it was the maiden meeting, मतलब ये पहली बैठक थी, इसलिए ये आपको डायनेमिक के रूप में ज्यादा ध्यान में रखना है, इसका कोई हिस्ट्री नहीं मिलेगी क्योंकि ये पहली बैठक थी। तो दरअसल क्या है, इंटर मिनिस्टीरियल ग्रुप जो है I M C जी, ये इंडिया का एक नेबरहुड फर्स्ट मिशन है, उसके तहत बनाया गया ग्रुप है। I M C जी का जो गठन हुआ है वो एक्चुअली इंडिया के इस फॉरेन पॉलिसी के मिशन के मद्देनजर हुआ है। नेबरहुड फर्स्ट नीति, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, नाम से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये इंडिया की एक ऐसी फॉरेन पॉलिसी है जिसमें हम अपने पड़ोसियों को पहले प्राथमिकता देंगे, उनके साथ व्यापार, उनके साथ संपर्क, उनके साथ संचार, उनके जो भी बायलेटरल रिलेशंस हमारे उनके साथ है उनको प्राथमिकता दी जाएगी, उसके बाद उस दायरे से बाहर जाया जाएगा। तो हम ये चाहते थे, हमारी विदेश नीति का एक इम्पॉर्टेंट नया पहलू है नेबरहुड फर्स्ट, जिसमें हम ये चाहते हैं कि हमारे इर्द गिर्द जितने भी देश हैं उनके साथ हमारे संबंध पहले से बेहतर हो सके, जहां हम मदद कर सकें हम मदद करें, जहां से हमें मदद लेना है तो हम पहले अपने पड़ोसियों से मदद लें, मदद करना है तो पहले पड़ोसियों को करें, व्यापार सबसे ज्यादा हम इन्हीं से सुदृढ़ करें, ठीक है। उनके अंदरूनी मामलों में, हमारे अंदरूनी मामलों में अगर हस्तक्षेप की बात आती है तो हमारे बीच पहले हो, तब जाकर कोई विश्व का कोई दूसरा देश आए, ठीक है। तो कनेक्टिविटी हो जाए या कम्युनिकेशन हो जाए या अग्रीमेंट्स हो जाए या फिर ट्रेड हो जाए या नेगोशिएशन हो जाए, ठीक है, या कोई भी दूसरा पहलू जो दे दो, दो देशों के डिप्लोमेटिक रिलेशन के बीच होता है, इसमें हम अपने नेबर्स को प्राथमिकता दें। ये हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है जो कि हमारी फॉरेन पॉलिसी का एक नया हिस्सा है। बस इसी चीज को क्रियान्वित करने के लिए, इसी चीज को इम्प्लीमेंट करने के लिए ये I M C जी का गठन हुआ और ये मीटिंग का उद्देश्य ही ये था कि हम कुछ ऐसे मामलों पर चर्चा करें जिससे नेबरहुड फर्स्ट के तहत अपने पड़ोसियों से जुड़े मामलों पर हम कुछ निष्कर्ष पर आ सकें, ठीक है। तो ध्यान रखना, हर्ष श्रृंगला जो हमारे विदेश सचिव हैं उन्होंने इसकी अध्यक्षता की। मीटिंग न्यू दिल्ली में आयोजित की गई, ठीक है। तो आप यहाँ पर जो लिखा है उसे भी मैं पढ़ देती हूँ एक बार। I M C जी को भारत की नेबरहुड फर्स्ट नीति के दृष्टिकोण को मुख्य धारा में लाने की दिशा में एक उच्च स्तरीय तंत्र के रूप में स्थापित किया गया। जैसे कि मैंने बताया, नेबरहुड फर्स्ट के तहत इसे स्थापित किया गया, जिसका बल भारत के पड़ोसी देशों के साथ बेहतर संबंध विकसित करने पर है। I M C जी को विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिवों द्वारा बुलाई गई अंतर मंत्रालय संयुक्त कार्य बल, मतलब inter ministerial joint task force द्वारा समर्थित किया जाता है। मतलब इसको ना सपोर्ट करने के लिए inter ministerial joint task force बनाई गई है, जो इसके पूरे क्रियान्वयन को इम्प्लीमेंट करवाती है, सपोर्ट करवाती है, ठीक है। मतलब सभी मंत्रालयों की एक ज्वाइंट टास्क फोर्स है जो इस पर काम करती है। I M C जी ने बेहतर कनेक्टिविटी, मजबूत इंटेलिजेंस और पड़ोसी देशों के नागरिकों के मध्य मजबूत जुड़ाव को बढ़ावा देने हेतु एक संपूर्ण सरकारी दृष्टिकोण के साथ व्यापक दिशा प्रदान की। I M C जी देशों की सरकारों के मध्य संस्थागत समन्वय में और अधिक सुधार करेगा ताकि अपने पड़ोसी देशों के साथ भारत के संबंधों के लिए इस पूरे सरकारी दृष्टिकोण को व्यापक दिशा प्रदान करेगा।
मतलब इन लोगों ने हर एक देश जो हमारे पड़ोस में है, चाहे वो अफगानिस्तान हो, पाकिस्तान हो, नेपाल हो, भूटान हो, श्रीलंका हो, म्यांमार हो, इन सभी के साथ अलग अलग मुद्दों में जो भी रिक्वायर्ड है उस पर चर्चा की। जैसे इसी मीटिंग में जो ये मीटिंग हुई, इसमें अफगानिस्तान को मानवीय सहायता प्रदान करने के ऊपर सहमति बनी कि we will provide humanitarian aids to Afghanistan because they need it. दूसरा, इंडिया और नेपाल के बीच में बॉर्डर इश्यूज को रिजॉल्व कर कर बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की बात की गई ताकि इंडिया और नेपाल के बीच में ट्रेड को बढ़ावा मिल सके। तो भारत नेपाल के बीच में अधोसंरचनात्मक कुछ विकास करने की बात की गई है ताकि भारत और नेपाल के बीच में जो व्यापार है वो आसानी से हो सके। तो Indo Nepal trade issues, Indo Afghanistan humanitarian issues को इसमें एड्रेस किया गया। और ये सारी चीजें जो हो रही हैं, I M C जी का गठन, हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, इसका मेन कारण ये है कि हम चाहते हैं कि हमारे ये जो पूरा क्षेत्र है इंडिया और इसके आसपास के जो सार्क देश हैं वो काफ़ी मजबूत स्थिति में आ जाएं। इसकी एक बड़ी वजह जो है ये चीन का बढ़ता दबदबा है। कहीं ना कहीं अगर आप विदेश जो भी एक्सपीरियंस लोग हैं, जो इंटेलेक्ट्स हैं, ठीक है, विदेशी मामलों के जो जानकार हैं, उनकी सुने तो वो कहते हैं कि जो चीन का इस क्षेत्र में बढ़ता दबदबा है उसकी वजह से ये सारी चीज़ें करने की ज़रूरत पड़ रही है ताकि भारत का भी जो वर्चस्व है आसपास के देशों में एक पॉजिटिव तरीके से बढ़े। हम जहाँ मदद कर सकते मदद करें, जहाँ से मदद मिलेगी वहाँ से लेंगे, ट्रेड में इनको प्राथमिकता देंगे ताकि चीन के बढ़ते हुए वर्चस्व के सामने हम खड़े रह सकें। उसके अलावा हम चाहते हैं कि हर जो पड़ोसी देश है उनके आपस में संबंध ऐसे रहें कि डिफेंस भी एक दूसरे पर कहीं ना कहीं ये लोग भरोसा कर सके, डिफेंस तंत्र यहाँ का मजबूत हो सके कि कल को किसी देश के विरुद्ध हमें ज़रूरत पड़े तो उनका ग्राउंड हम यूज़ कर सके, अगर किसी और को ज़रूरत पड़े तो हमारा ग्राउंड कोई और यूज़ कर सके, और टेक्नोलॉजीज भी जो डिफेंस की होती है उसमें हम अपने आप को इस क्षेत्र में काफ़ी मजबूत करें। ठीक है, तो ये सारे जो इश्यूज हैं इनकी वजह से ही हुआ। उसके अलावा हम जो है लगातार पिछले कुछ दिनों से नेपाल के अंदरूनी मामलों में भी हस्तक्षेप कर रहे हैं। नेपाल के कहने पर ही ये इंटरफेरेंस हो रहा है, तो उसमें भी हमको ये I M C जी की चर्चाओं से कहीं ना कहीं सपोर्ट मिलता है। तो चाहे इंडो नेपाल हो, चाहे इंडो अफगानिस्तान हो, चाहे इंडो भूटान हो, चाहे इंडो श्रीलंका हो, हमारे जितने पड़ोसी देश हैं उनके साथ हर तरह के जो भी रिश्ते हैं उनको मजबूत करने के लिए ये नेबरहुड फर्स्ट विजन लाया गया और इसी के तहत I M C जी में बैठकें हुई, बैठक की शुरुआत हुई, इसी पर चर्चा हुई, जिसमें जो दो मेन पॉइंट्स इस बार उभर कर आए वो ये कि हम इंडिया हम इंडिया और नेपाल के बीच में ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे और हम अफगानिस्तान को मानवीय सहायता हर प्रकार से प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो याद रखेंगे आप neighbourhood first policy foreign policy के तहत और I M C G neighbourhood first policy के अधीन बनाया गया ग्रुप। पहली मीटिंग नई दिल्ली और इसकी अध्यक्षता इन्होंने की। क्लियर है? ठीक है, इतनी चीजें, ये आपके इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड थोड़ी सी बात है, कुछ चीजें इधर उधर करके प्रीलिम्स मेंस में इधर उधर टुकड़ों टुकड़ों में आ सकती है और डायरेक्टली current affairs के रूप में भी आ सकती है। ठीक, तो चलिए ये थी आज की तीसरी न्यूज। मूव ऑन करते हैं हम चौथी न्यूज में। तो U I D A I की कार्य प्रणाली पर कैग लेखा परीक्षा रिपोर्ट। ठीक, तो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की एक वार्षिक रिपोर्ट आई है U I D A I मतलब unique identification development authority of India पर। ठीक है, तो पहले पढ़ते हैं इस संदर्भ में स्लाइड में क्या लिखा हुआ है, उसके बाद इसे समझने की कोशिश करेंगे। हाल ही में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ने आधार कार्ड जारी करने से संबंधित कई मुद्दों पर भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, ठीक, U I D A I की आलोचना की है। यह आलोचनात्मक रिपोर्ट आई है, क्रिटिकल रिपोर्ट आई है, क्रिटिसिज्म करते हुए। यह आलोचना देश के स्वतंत्र लेखा परीक्षक द्वारा U I D A I की पहली प्रदर्शन समीक्षा का हिस्सा है, जिसे वित्तीय वर्ष दो हज़ार पंद्रह और वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस के बीच चार साल की अवधि में किया गया। U I D A I बारह जुलाई दो हज़ार सोलह को आधार अधिनियम दो हज़ार सोलह के प्रावधानों का पालन करते हुए इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र में भारत सरकार द्वारा स्थापित एक वैधानिक प्राधिकरण है। हम पहले पढ़ लेते हैं, फिर मैं इसका सार बताऊंगी। U I D A I की स्थापना भारत सरकार द्वारा सन दो हज़ार नौ में योजना आयोग के तत्वावधान में एक संलग्न कार्य कार्यालय के रूप में की गई थी। U I D A I को भारत के सभी निवासियों को एक बारह अंक की विशिष्ट पहचान संख्या यानी आधार प्रदान करने का कार्य सौंपा गया है। इकतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक U I D A I ने एक एक सौ इकतीस पॉइंट छह आठ करोड़ आधार नंबर जारी किए थे। तो ये जो नीचे की लाइन है it is all about U I D A I, और ऊपर की जो लाइन है ये डायनेमिक पार्ट है। ठीक है, तो इसमें क्या आलोचना की गई है, मुद्दा क्या है और U I D A I की जो बेसिक बातें हैं उसको हम अब देखते हैं। तो भाई न्यूज़ ये है कि कैग ने जो unique identification authority of India की आलोचना वाली रिपोर्ट जारी की, उसमें उन्होंने बहुत सारे पहलुओं को हाईलाइट किया। दरअसल दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार उन्नीस के बीच में इनका जो काम हुआ था उसके ऊपर ये रिपोर्ट जारी की गई है और उसमें उन्होंने कहा कि पहली बात तो ये जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जारी किया जाता है, आपको पता होना चाहिए कि जब आप इसके लिए अप्लाई करते हैं तो इसके पहले बारह महीनों में से एक सौ बयासी दिनों के लिए अगर आपने भारत में निवास किया है तभी आपको आधार नंबर दिया जा सकता है। ठीक है, जो मैं बताना चाह रही हूँ उसके लिए आप इसको पॉइंट को पहले समझिए।
कि आप जब इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं आधार कार्ड के लिए तो ट्वेल्व मंथ्स में से कम से कम अगर आप एक सौ बयासी डेज के लिए इंडिया में रहे हैं तो आपको आधार कार्ड दिया जा सकता है, आधार नंबर दिया जा सकता है। तो ये सिर्फ इतना जानता है कि भाई एक सौ बयासी दिन जो है आप आवेदन करने से पहले तक इंडिया में रहे हैं कि नहीं इन बारह महीनों की अवधि में, ठीक है। तो आलोचना में ये कहा गया कैग द्वारा कि इसकी पुष्टि करने के लिए कि भाई कोई जो व्यक्ति आवेदक है वो पिछले बारह महीनों में एक सौ बयासी दिन भारत में रहा है कि नहीं, और जिस निवास में वो कह रहा है कि मैं रहता हूँ वो निवास में वो रहता है कि नहीं, इसके कोई निश्चित कागजात या डॉक्यूमेंट्स को निर्धारित नहीं किया गया। मतलब आधार नंबर या आधार कार्ड बनाने के लिए बहुत सारी क्रॉस चेकिंग डॉक्यूमेंटेशन के जरिए होनी चाहिए, जिसे ये लोग नहीं करते। तो कहीं ना कहीं ये आरोप लगाया है कैग ने कि किसी जगह पर कितने टाइम के लिए व्यक्ति रुका, कितने व्यक्ति कितने टाइम तक के व्यक्ति रहा है, इसके लिए कोई डॉक्यूमेंट सपोर्ट का कोई भी डिसीजन ये लोगों ने नहीं लिया, कोई भी प्रमाण ये लोग नहीं लेते हैं और ऐसे ही बना देते हैं। तो पहली बात तो डॉक्यूमेंट कोई भी निर्धारित नहीं किए गए जो किसी व्यक्ति के स्थान या समय अवधि जिसके लिए वो कहीं पर रहा है उसको निर्धारित कर सके, उसको प्रमाणित कर सके। तो अगर मैं अप्लाई कर रही हूँ और मैं कह रही हूँ कि मैं यहाँ पे अभी रहती हूँ, इससे पहले मैं यहाँ पे रही हूँ, इतने समय से भारत में रही हूँ, तो मुझे कोई ज़्यादा कोई डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जबकि डॉक्यूमेंट देना चाहिए था। तो कैग का पहला ये रिपोर्ट में बात सामने आई कि डॉक्यूमेंटेशन जो ये लोग लेते हैं वो कम है, खासतौर पे किसी की जगह या वो टाइम पीरियड को निर्धारित करने के लिए वो कब से इंडिया में या उस जगह पर रह रहे हैं, ठीक है। तो एक ये बात सामने आई। दूसरी बात ये सामने आती है इसमें कि ना डुप्लीकेट आधार, डी डुप्लीकेशन के तहत ना बहुत सारे डुप्लीकेट आधार कार्ड बन गए, जिसकी वजह से बहुत सारे पुराने आधार कार्ड्स को ना रद्द करना पड़ा। तो ये डुप्लीकेशन की एक बड़ी समस्या सामने में आई, ठीक है। तीसरी बात जो सामने आती है, जो बायोमेट्रिक डेटा ये लोग फीड करवाते हैं, तो इनके जो बायोमेट्रिक अप्लायंसेज है ना, जिसके ज़रिए ये लोग आई का स्कैन लेते हैं या फिर फिंगरप्रिंट ले फिंगरप्रिंट लेते हैं, उसमें कई जगह पे त्रुटियां पाई गई। तो बायोमेट्रिक डेटा जो उनके पास है वो कई बार त्रुटिपूर्ण हुआ। उसके बाद जब लोगों का वो क्रॉस चेकिंग होती थी, जो लोगों को आपने ये देखा होगा, कई बार आप लोगों ने भी एक्सपीरियंस किया होगा कि आपका पहली बार में डेटा सही नहीं भराया गया, फिर दूसरी बार उसी डेटा को फीड करने के लिए शुल्क लिया गया। तो कैग की रिपोर्ट में ये भी बात आई कि जो बायोमेट्रिक एंट्री ये लोग लोगों से करवाते थे उसमें कई जगह पर एरर्स आए, तो सही तरीके से डेटा नहीं आ पाया। अब उसको जब लोग ठीक करवाना चाहते हैं तो उनसे फीस ली जाती है कई जगह, तो ये भी एक बात हुई। उसके अलावा चौथी बात ये है कि सही तरीके से इनके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, चौथी बात डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आई कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको लिंक नहीं किया है आधार के पुष्टिकरण के लिए। आधार कार्ड को जो बनाया गया, जिसको हम एक आधार मानते हैं इंडिया में कई जगह आइडेंटिफिकेशन का, मतलब आधार कार्ड ही आधार है कई जगह पे आइडेंटिफिकेशन का इंडिया में, एकदम वैलिड आप कह सकते हैं ग्राउंड होता है अगर आपने आधार कार्ड प्रस्तुत कर दिया कि इसके आधार पर आपको कोई भी चीज़, कोई भी क्वेश्चन नहीं किया जा सकता। अगर उसमें आपका नाम लिखा है, उसमें आपकी फ़ोटो है, उसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ है, उसमें आपकी प्लेस है, तो फिर अपने आप में वो प्रमाण है। बट उस ब, उसको बनाने के लिए जो बाकी की तफ्तीश डॉक्यूमेंटेशन से होनी चाहिए थी वो नहीं हुई है। तो कुल मिलाकर के कोई ठोस तरीके से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ आधार कार्ड बनाने से पहले, यानी U I D A I की जो प्रक्रिया है आधार कार्ड बनाने की, उसमें दो बड़ी त्रुटियां आई। एक तो बायोमेट्रिक एंट्रीज प्रॉपरली नहीं होती, दूसरी ये कि आधार कार्ड बनाने से पहले उनकी जो डेट ऑफ बर्थ है, उनकी जो प्लेस ऑफ बर्थ है, उनका जो वर्तमान प्लेस है, इन सारी चीज़ों के लिए वेरिफिकेशन के लिए लोग सही तरीके से डॉक्यूमेंट नहीं चेक करते हैं। तो ये कुछ बातें कैग ने हाईलाइट की यू I D A I की इस प्रक्रिया में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कैग जो है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा एक तरह की लेखा रिपोर्ट प्रस्तुत करता है अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए, सेंट्रल द्वारा उसे और भी जो तफ्तीश करने बोली जाती है उनके लिए भी रिपोर्ट जारी करता है। तो उसी के तहत इसने इसकी रिपोर्ट जारी किया, ठीक है। तो डॉक्यूमेंटेशन, बायोमेट्रिक एंट्री से रिलेटेड कुछ त्रुटियां सामने आई यू I D A I के प्रोसेस में। अब बाकी की ये जो चीज़ें हैं नीचे वो यू I D A I के बारे में बताई गई है कि बारह जुलाई दो हज़ार सोलह को दो हज़ार सोलह को प्रावधानों का पालन करते हुए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट यानी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन जो मिनिस्ट्री है उसके अधिकार क्षेत्र में सेंट्रल गवर्नमेंट ने यू I D A I की स्थापना की थी, ठीक है। दो हज़ार पंद्रह से ये प्रोसेस स्टार्ट हुआ और दो हज़ार सोलह में ये unique identification authority of India जो है इसकी स्थापना हुई। किसके तहत, किस डिपार्टमेंट के तहत? Electronics and I T department. Electronics and I T जो मंत्रालय है उसके तहत सेंट्रल गवर्नमेंट ने यू I D A I की स्थापना सन दो हज़ार सोलह में की। यू I D A I की स्थापना भारत सरकार द्वारा जनवरी दो हज़ार नौ में योजना आयोग के तत्वाधान में एक संलग्न कार्यालय के रूप में की गई थी। शुरू में ये जो है योजना आयोग यानी कि प्लानिंग कमीशन के एक अलाइड सेक्टर के रूप में किया गया, ठीक है। और बारह जुलाई दो हज़ार सोलह को आधार अधिनियम दो हज़ार सोलह के तहत इसको इस मंत्रालय के अधीन स्थापित किया गया। तो पहले यू I D A I की जो स्थापना हुई थी सन दो हज़ार नौ में प्लानिंग कमीशन के अलायंस अलायंस के रूप में हुई थी, ठीक है। और उसके बाद ये जो चीज़ हुई ये इलेक्ट्रॉनिक्स एंड I T department के अंदर आधार अधिनियम यानी कि आपका आधार एक्ट दो हज़ार सोलह के तहत इसको पुनर्गठित किया गया, ठीक है। उसके अलावा यू I D A I को भारत के सभी निवासियों को एक बारह अंक की विशिष्ट पहचान संख्या प्रदान करने का कार्य सौंपा गया। आप जानते हैं कि पूरा डिपार्टमेंट आधार कार्ड बनाने के लिए रखा गया, जिसमें हमको बारह नंबर का एक आधार नंबर दिया जाता है, जो इंडिया में एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है हमारा। जितने यहाँ पे निवासी हैं उनका एक नंबर ही होगा, ऐसा कोई भी डुप्लीकेट नंबर किसी और का नहीं हो सकता। यूनिक मतलब आपको जो बारह डिजिट नंबर से पहचान मिली है वो भारत में सिर्फ आप ही की पहचान के लिए वो नंबर यूज हुआ है, ठीक है, ठीक। तो बारह डिजिट आधार नंबर याद रखें।
प्री रिक्विजिट ये है कि आप कम से कम एक साल में एक सौ बयासी दिन भारत में रहे हो तो आप आधार के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें बायोमेट्रिक एंट्रीज में आपका आई का स्कैन और फिंगरप्रिंट भी लिया जाता है। ठीक है, इकतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक जो रिपोर्ट जारी हुई है उसके अकॉर्डिंग one thirty one point six eight यानी एक सौ इकतीस करोड़ आधार नंबर you I D A I ने जारी किए, ये भी कैग के रिपोर्ट ने बताया है। लेकिन जो त्रुटियां हुई वो डॉक्यूमेंटेशन और बायोमेट्रिक एंट्री में ज़्यादा हुई, ये आलोचना के रूप में आई। तो you I D A I क्या है हम सभी जानते हैं, लेकिन कैग के रिपोर्ट की वजह से ये हाईलाइट हुआ, इस वजह से मैंने इसे थोड़ा सा रिवाइज करवाया। क्लियर है? चलिए, तो this was the news, the dynamic part and the static part. अब हम मूव ऑन करते हैं लास्ट न्यूज पे। इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम दो हज़ार अठारह को चुनौती देने वाली एक लंबित याचिका पर सुनवाई हुई। तो भाई पहले हम स्लाइड पढ़ते हैं। It is something related to this scheme, electoral bond scheme दो हज़ार अठारह, ठीक है, उसके ऊपर एक याचिका सर्वोच्च न्यायालय में लंबित थी, उसके ऊपर सुनवाई होने वाली है, तो उसी पर ये न्यूज है। सर्वोच्च न्यायालय इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम दो हज़ार अठारह को चुनौती देने वाली एक लंबित याचिका पर सुनवाई करेगा। दो गैर सरकारी संगठन Common Cause Association for Democratic Reforms इस योजना को चुनौती देते हुए आरोप लगाते हैं कि ये लोकतंत्र को विकृत यानी डेमोक्रेसी को डिस्टॉर्ट कर रही है, ये स्कीम जो है डेमोक्रेसी को डिस्टॉर्ट कर रही है। क्या है, कैसे हम पढ़ेंगे। चुनावी बॉन्ड योजना का प्रमुख उद्देश्य भारत में चुनावी फंडिंग में पारदर्शिता लाना है। इस लाइन से आपको समझ में आ रहा होगा, हालांकि मैं समझाऊंगी इसको। चुनावी की फंडिंग में ट्रांसपेरेंसी लाना है। सरकार ने इस योजना को कैशलेस डिजिटल अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ रहे देश में चुनावी सुधार के रूप में वर्णित किया। तो इंडिया में जितने भी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हो रहे हैं उनमें से एक इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के रूप में इस योजना को लाया गया है। और जो अगली साइड स्लाइड है इसमें इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम से रिलेटेड सारे बातें दी गई हैं कि इसमें कितने रुपए का का यूज होता है, इससे कौन लाभान्वित होते हैं, ये बॉन्ड कौन जारी करता है, इसका मतलब क्या है। ठीक है, तो चलिए हम इसको पहले समझते हैं कि स्कीम क्या है और दिक्कत क्या है। तो ऐसा है कि आप जैसे देख सकते हैं सन दो हज़ार अठारह में इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के तौर पर ये बॉन्ड स्कीम आई थी, जिसे हम इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम कहते हैं, जो कि जैसे इस लास्ट लाइन में आप देख सकते हैं कैशलेस डिजिटल इकोनॉमी की तरफ एक इलेक्टोरल रिफॉर्म है। आप जानते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज को फंडिंग की जाती है, लोगों द्वारा भी की जाती है, समुदायों द्वारा भी की जाती है, बिजनेसमैन द्वारा भी की जाती है, मार्केट द्वारा भी की जाती है। तो ये जो पॉलिटिकल पार्टीज को फंडिंग होती है उसके लिए दो हज़ार अठारह की स्कीम के तहत बॉन्ड जारी कर दिए गए, ठीक है, कि लोग चाहें तो अब फंडिंग जो है बॉन्ड खरीद कर किसी अपनी पर्टिकुलर पार्टी को कर सकते हैं। इसका उद्देश्य ये था कि ट्रांसपेरेंसी लाई जाए, यानी पारदर्शिता लाई जाए इस फंडिंग की स्कीम पे।
ठीक। और इसकी अगर आप बेसिक बातें देखें कि ये बॉन्ड कौन जारी करता है, किस मद किन मदों में ये बॉन्ड जारी होता है, तो अगली आप इस स्लाइड में देख सकते हैं कि एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख और दस लाख और एक करोड़ के गुणकों में, यानी इसके मल्टीपल में, बिना कोई अधिकतम सीमा के, यानी आप जितना चाहे इन इन मदों में, इन इन डिनोमिनेशंस में आप जो है बॉन्ड को खरीद कर सकते हैं, मतलब खरीद सकते हैं। बॉन्ड इन इन डिनोमिनेशन में जारी होता है, यानी एक हज़ार का बॉन्ड, दस हज़ार का, एक लाख का, दस लाख का और एक करोड़ का, ठीक है। इनके गुणकों में बॉन्ड जारी होता है और इसकी कोई अधिकतम सीमा नहीं है, पर इन मल्टीपल्स में बॉन्ड जारी होता है। और बॉन्ड जारी करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। State Bank of India bond जारी करता है और इसको एनकेश करने के लिए अधिकृत बैंक बॉन्ड जारी करने की तारीख से पंद्रह दिनों तक का टाइम देता है। जैसे इसने बॉन्ड जारी किया तो विद इन फिफ्टीन डेज इसको आप एनकेश करा सकते हैं। ये बॉन्ड एक पंजीकृत राजनीतिक पार्टी के निर्दिष्ट खाते में प्रतिदेय होते हैं। जब आप इस बॉन्ड को खरीदते हैं तो जो भी रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी है, जो भी आप जिसका भी बॉन्ड खरीदेंगे उसका जो फंड होता है उसमें जाकर आपका पैसा जमा हो जाता है। आपने बॉन्ड खरीदा, आपका जो पैसा है पर्टिकुलर रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी के अकाउंट में जाकर जमा हो जाएगा। बॉन्ड किसी भी व्यक्ति जो भारत का नागरिक है द्वारा जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर के महीनों में प्रत्येक दस दिनों की अवधि हेतु खरीद के लिए उपलब्ध होता है, जैसा कि केंद्र सरकार द्वारा निर्दिष्ट है। तो जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर में ये जनरली सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जारी किए जाते हैं। एक इंसान अकेले या दूसरों के साथ ग्रुप बना करके इस बॉन्ड को ज्वाइंट रूप से भी खरीद सकता है। जब आप इस बॉन्ड को खरीदते हैं तो बॉन्ड पर अपना नाम लिखने की ज़रूरत नहीं, लेकिन बाकी पूरा वेरिफिकेशन और आइडेंटिफिकेशन रहता है कि आप बॉन्ड जो खरीद रहे हैं आपका आइडेंटिफिकेशन क्या है, मतलब आपके सारे जो आपकी आईडी की डिटेल्स हैं वो जाहिर होती है, पर आपको नाम लिखने की ज़रूरत नहीं। और एक बात है कि अगर आप बीस हज़ार से रुपए का बॉन्ड, बीस हज़ार से नीचे का बॉन्ड खरीद रहे हैं तो फिर उसमें बाकी की जो पहचान है, आइडेंटिफिकेशन के विवरण है, जैसे पैन कार्ड वगैरह, उसे भी देने की ज़रूरत नहीं। तो बीस हज़ार से कम की अगर आप फंडिंग कर रहे हैं, बॉन्ड खरीद रहे हैं, तो फिर आपको अपना आइडेंटिफिकेशन भी ज़्यादा डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं। पर बीस हज़ार से ऊपर की अगर आप फंडिंग कर रहे हैं तो फिर आपको आइडेंटिफिकेशन डिस्क्लोज करना पड़ता है, ठीक है, लेकिन नाम कहीं पर भी लिखने की ज़रूरत नहीं रहती। तो कुल मिला के इन डिनोमिनेशन में एस बी आई द्वारा ये जारी किया जाता है। दिन वगैरह आप उतना भूल जाइए, ठीक है। और जब आप बॉन्ड खरीदते हैं तो पर्टिकुलर जो भी रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी है उसमें जाकर के वो पैसा जमा होता है। और अगर बीस हज़ार से कम की फंडिंग की जा रही है तो आपको ज़्यादा आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स नहीं देनी पड़ती। ये है आपकी इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कीम, कुल मिलाकर के पॉलिटिकल पार्टीज को फंड करने के लिए, ठीक है। तो स्कीम क्या है, इसका स्टैटिक पार्ट आपको समझ में आया, ठीक है। अब बात आती है कि सर्वोच्च न्यायालय में ये जो याचिका लगी, अब इसका डायनेमिक पार्ट में आते हैं, वो क्या है।
पहली बात तो कॉमन कॉज एक और एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स दो, ये दो संस्थाओं ने ये याचिका लगाई है इस स्कीम के खिलाफ और उन्होंने ये आरोप लगाया कि इस स्कीम से हो ये रहा है कि डेमोक्रेसी डिस्टॉर्ट हो रही है, लोकतंत्र को विकृत करने वाली स्कीम है, ऐसा इन दोनों संगठनों का आरोप है। तो उन्होंने ये बोला अपनी याचिका में कि दरअसल हम जो कह रहे हैं कि इस स्कीम से फंडिंग में पारदर्शिता आएगी, ये स्कीम एक्चुअली इसके जस्ट ऑपोजिट काम करती है। फंडिंग में पारदर्शिता उतनी अच्छे से नहीं आ रही है। वजह यह है कि एक फाइनेंस एक्ट था सन दो हज़ार सत्रह का, दो हज़ार सत्रह का एक फाइनेंस एक्ट था, जिससे जो संसद है, मतलब इस एक्ट है, मतलब संसद ने पास किया है, इससे सभी पॉलिटिकल पार्टीज को ये छूट मिल गई है कि आपको जो भी कंपनीज या लोग आपको फंडिंग कर रहे हैं और इस स्कीम के तहत फंडिंग कर रहे हैं, बॉन्ड के तहत, आप चाहें तो उनके नाम डिस्क्लोज ना करें। तो ऐसे में जब नाम डिस्क्लोज ही नहीं होंगे, अगर लोगों को, पॉलिटिकल पार्टीज को छूट दे दी गई है कि आप चाहें तो नाम डिस्क्लोज ना करें, तो फिर लोगों को पता ही कैसे चलेगा कि किसे कौन फंड कर रहा है। तो कहीं ना कहीं इन लोगों का आरोप है कि जो हमारा आर्टिकल नाइनटीन है, जिसके तहत राइट टू इंफॉर्मेशन है, हमें जानकारी का अधिकार है, उसका उल्लंघन होता है, क्योंकि हमें जानने का अधिकार है कि पॉलिटिकल पार्टीज को जो फंडिंग मिल रही है वो कहाँ से मिल रही है। अगर उसके लिए कोई ऑफिशियल तरीका बनाया गया है, पहले नहीं था तो बात अलग थी, अगर एक ऑफिशियल तरीका बनाया गया और उसका उद्देश्य ही आप ट्रांसपेरेंसी बता रहे तो फिर इसके तहत हमें ये जानने का अधिकार है। लेकिन फिर इसमें ये हो रहा है कि इसको इतनी ज़्यादा तरीकों से सुरक्षित कर दिया गया है कि पॉलिटिकल पार्टीज चाहें तो उनको पैसे भी मिलेंगे और वो चाहें तो डिस्क्लोज भी ना करें। तो कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसी के अगेंस्ट काम कर रहा है, यह इनका आरोप है। ठीक है, एक बड़ा आरोप ये हुआ कि हमारे राइट टू इन्फॉर्मेशन का उल्लंघन कर रहा है और ट्रांसपेरेंसी की जगह पे ये जस्ट उसके ऑपोजिट काम कर रहा है। दूसरी चीज ये कहते हैं कि अभी आपने एक चीज गौर की होगी कि ये बॉन्ड एस बी आई जारी करता है, भारतीय स्टेट बैंक। अब भारतीय स्टेट बैंक तो एक सरकारी बैंक है, है ना, गवर्नमेंट बैंक है। तो इन दोनों संस्थाओं का ये आरोप है कि एक गवर्नमेंट बैंक द्वारा जब बॉन्ड जारी हो रहा है तो प्रेजेंट में जो रूलिंग गवर्नमेंट है उसको ये साफ तौर पे पता चल जाएगा कि जो विपक्षी दल हैं उनको कौन-कौन फंडिंग कर रहा है। भाई मेरा ही बैंक है जो ये बॉन्ड जारी कर रहा है, तो मुझे ये तो पता चलेगा ही कि मुझे कौन पैसे दे रहा है, मुझे ये भी पता चलेगा कि मेरे जो ऑपोजिशन में व्यक्ति उसे कौन पैसा दे रहा है। तो यहाँ पे तो ऐसा हो रहा है कि कहीं ना कहीं जो रूलिंग पार्टी है उसकी तरफ एक बायसनेस दिख रही है, क्योंकि उसे पूरी जानकारी प्राप्त हो रही है, जबकि आम जनसाधारण को जो जानकारी मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल रही है।
तो इससे कहीं ना कहीं एक डिस्टॉर्शन हो जाएगा डेमोक्रेसी का, क्योंकि रूलिंग पार्टी को पूरा पूरा पता चल रहा है कि विपक्षी दलों को बॉन्ड के जरिए फंडिंग कौन कर रहा है, क्योंकि आप एक सरकारी बैंक को बोल रहे हो और सरकार से सारी जानकारियां रूलिंग पार्टी तो इन्हें सरकार तो निकाल ही सकती है। समझ पा रहे हैं क्या क्या, क्या कहना चाह रही हूँ? सरकारी बैंक बॉन्ड जारी कर रहा है, बॉन्ड का पैसा विदे जो विपक्षी पार्टी उनको भी मिलेगा। तो मैं अगर एक सत्ताधारी दल हूँ, मेरा ही कोई बैंक बॉन्ड जारी कर रहा है, तो जाहिर सी बात है विपक्षी दलों को कौन फंडिंग कर रहा है उसकी भी इंफॉर्मेशन मेरे पास आ जाएगी, जो नहीं आनी चाहिए। ठीक है, तो एज सच या तो सार्वजनिक हो तो सभी का सार्वजनिक हो, नहीं तो कुछ विशेष तबकों तक इंफॉर्मेशन पहुंचना, इससे डेमोक्रेसी डिस्टॉर्ट होगी और कुछ नहीं। तो ऐसे कुछ मैंने कुछ एक दो पॉइंट्स बताए, ऐसे कुछ और आरोप भी इस स्कीम के लगाए गए हैं और सर्वोच्च न्यायालय से अपील की गई कि इस पे सुनवाई करके इसमें कुछ रिफॉर्म्स किए जाएं। तो फिलहाल अभी सुनवाई नहीं हुई है, लेकिन ये एक बयान जारी किया गया सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कि हम इस पर सुनवाई करेंगे। तो इससे इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कीम के बारे में कुछ बातें सामने आती है, इसका स्टैटिक और डायनेमिक पार्ट दोनों ही आप ध्यान में रखें। ठीक है, ये बॉन्ड कौन जारी करता है, क्या इसका मतलब है, विरोध क्यों हो रहा है। Fine, so that is it. इतना ही था आज के current affairs के सेशन में। हमने जो टॉपिक डील किए उसमें मैंने साफ साफ हर बार बताया कि करंट से रिलेटेड कौन सा उसका पॉइंट है और आपके डायनेमिक और सॉरी स्टैटिक से रिलेटेड कौन सा पॉइंट है। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आया होगा। आज के सेशन में इतना ही। Thank you so much.